Hello everyone, today we are going to solve ili session number 12 page number 10.29 के उपर last ili session है हमारा और जो कि पेटी cashbook हमने सिखा था last time अलग format मतलब cashbook के जैसा format था इस time पर analytical cashbook हम कर रहे है जो कि अलग format है again और वो format आपको exam में आएगा पेटी cashbook का तो पेटी cashbook मैं यह जहाँ अभी आपको format रोड़ करते लेता हूँ यहाँ पर हम संप करते वक्त format बनाते जाए होगे क्योंकि हमने बता नहीं है कितनी कोलम रखने यह है यह format के लिए अगर आप पहले से बनाना चाहते हो तो आपको पूरा संप रीड करना पड़ेगा otherwise आप सिधा इतना करके साथ में ड्रो करते जाते तो भी चलेगा ड्रो करते जाओ तो भी चलेगा तो यह अभी हम संप रीड करेंगे और साथ में ड्रो करते जाएंगे संप सोल करते हो एक रीषिप फिल्डेट वाउचर नमबर पर्टिकिलर अब आपको जितनी कोलम यहां पर किकनी कोलम फिक्स है इसी वाउचर नमब का देख वाउचर नमबर पर्टिकिलर फिल्ड टोटल मतलब एक्स्टेंस का टोटल अब आप एक्स्टेंस की कोलम आपको रखनी है लास्टेंस हमने जो सीखा था वो एक टाइप की यही फॉर्मेट था लेकिन इसमें एक ही कोलम आती थी पेमेंट की अब एनलिटिकल में एक्स्टेंस की अलग-अलग कोलम हम बना रहे हैं कितने एक्स्टेंस आएंगे वो हमें पता नहीं इसलिए मैंने यहां पे दिलेक रखा है जितना एक्स्टेंस आएगा उतनी हम कोलम बना लेंगे साथ में रिसिट यहां पे लिखनी है पेटी केश बूप का मितलब आपको पता है कि कोई भी कोई चीफ केशियर हो हमारा या फिर पेटी केश जो संभालता हो वो हमारा फिर का केशियर हो वो चोटे मोटे एक्सपेंस करते जाता है उसको हम पहले से एक अमाउंट मंधली दे देते हैं और उसके उपर से वो सारे चोटे चोटे एक्सपेंस करते जाता है वो एक्सपेंस की अब आपको कोलम रखनी है जितने एक्सपेंसर उतनी हम को लंब बनाएंगे इसको एनालिटिकल कैश बुक बोलते है जनुरी फर्स्ट रिसीव्ट प्रोर पेटी गैस तो यह इंकम हुए हमारी 10,000 गेट पॉस्ट यहां पे तू कैश या से तू बैंक निखना है क्योंकि यह हमारे लेख इंकम है और यहां पे आप देख सकते हो कि दोनों साइब है जेघर यह चैन साइब पाटिकुलर भी सेन यहां पे लीकौ माउक तो लिखना है यहां पे लीकौ माउक तो भाई है सेकंड पेड मेट्रो फेर फिफ्टी रुपीज अब आपको जितनी भी एंट्री आएगी वो सारी पेमेंट की होगी कोई एकार रिसिप्स जादा हो सकती है लेकिन मोस्ट लिए अब आपको सिधा पेमेंट ही आएगा तो सेकंड यहां पे आप भाई लिखना है और आप जरूरी नहीं आप जो वर्ड उसमें यूज किया हो वही एकाउंट बना है आप उसको कंबाइल करके यह मेट्रो फेर है तो ट्रावेलिंग एक्सपेंस या फिर कंवेंस एक्सपेंस लिख सकते हो कंवेंस मतलब ट्रावेल तो 50 रुपीज हम टोटल में लिखेंगे और कर्वेंस एक्सपेंस में लिखेंगे सारी अमाउट जो है जितनी भी हम कोनम बना है उसमें भी लिखेंगे और टोटल में हर एक ट्रांजेक्शन की अमाउट लिखेंगे सेकंड पेज काल्टेज 250 अगें बाइं काल्टेजिक्शन की रिखेंगे ही हम अकाउंट बना लेंगे की और के मैंने इसलिए ब्लेंग रखा था कि जो भी एक्सपेंस आये हुँ एक्सपेंस हम बाजू में लिखते जाएंगे Hi Third paid for postage tus50 paid for postage by postage account 500 My child paid wages for labor केजियोल लेबर्स 600 तो वो जो 600 है वो हम वेजिस और केजियोल लेबर्स जो है जो भी हम एक अकाउंट हम एसा रखेंगे कि जिसमें इसके भी अमाव हम कंभाई मिक्स हैं मतलब लास्ट जो एक अकाउंट लिखेंगे उसको हम बोलेंगे संड्री एक्सपेंस में कोई बीच में रख दो तो भी चलेगा संड्री एक्सपेंस में कोई बी अलग अलग टाइप के एक्सपेंस आप मिक्स कर सकते हो फॉर्थ पेड फॉर स्टेस्ट नरी एक्सपेंस आप केंस देखेंस आप धी अटाइप लिखना है ओटो चार्जिस तो अब इसको हम अगें करने अश्में लिखेंगे ट्रावेलिंगे एक्सपेंस जो है हमारा उसमें सारे एस ए टाइप के एक्सपेंस आ जाएंगे फिफ्ट पेइड फॉर रिपेर ओफ चेर्स फिफ्ट बाइ रिपेर एकांट तो अंगेर Massachusetts तो अंगेर है तो अंगेर का अंगे एक्सपेरים हम अलग बना लेगे एक्सपेर्स फिफ्ट अंगे तोहिए ट्राव। फिफ्ट पेड बास फिर ठींड है सुरी वन अन्टों तो सीफ्स्त सब्साइब भाइब बस फिर उसमें हम नंट्रेट लिखेंगे यहां पर लिखेंगे और यहां पर यहां यहां इन इसमें हमारा अगें फीफ्ट बाइब कार्टेज कार्टेज में 400 है तो पाटेज की कोलम हमें बना रखी है उसमें 400 सिक्स बाइब पोस्टेज पोस्टेज भी कोलम है हमारे पास 700 टोटल में और 700 पोस्टेज कंवेंस चार्ज 300 तो अगें हमारे पास वो भी एक्स्टेंस है कंवेंस 300 और वो कलम है 300 अगें पेड कार्टेज तो वो भी हमारे पास कोलम हैं कार्टेज 300 और कार्टेज 300 लास्ट पेड टेलिफॉन बिल शिक्स 200 तो एक्स बाइब टेलिफॉन बिल तो वो हमारे पास कोलम नहीं है 200 तो वो हम लास्ट बिल नेते हैं 200 तो यह सारे एक्सपेंस की कोलम हमने बना ली और एक्सपेंस भी नोट डान कर लिए यह अब उसकी हम बेलेंस निकालेंगे टोटल रिशिक में से टोटल एक्सपेंस माइनस कर देंगे 10,000 यहाँ पे टोटल आपको लिखना है टोटल एक्सपेंस जो है वो आपको लिखना है यहाँ पे 10,000, 10,000 में से यह सारे एक्सपेंस आप माइनस कर दो तो इस साहीं का टोटल भाइचा लाहन है और गेवाल-भाइचा लिखना है बाइ, बेलेंस ये इसके भी खास तकी आपको पता चले कि फर्म का total expense कितना है ओके total expense आपको पता चल गया है कि 5,500 है उसके बाद balance है 4,500 जो की हमारे पास पड़ी हो और सारे column की हम total करेंगे इतनी भी column हम ने डिला ही है उसका total करेंगे इसका 850, 1200, 600, 400, 1500 और 200 इससे यह पता चलता है कि कौम सा एक्सपेंस कितना हुआ है टोटल और यह फार्म का टोटल एक्सपेंस पेटी केश का जो छोटे मटे हम करचे बोल दें इसको यही फॉर्मेट्स आपको एक जम्बे करना है अर्म कहां, लौक्ताव धलबैन अच्छ।